आज हम आपको एंब्रियो ट्रांसफर पद्दती की बारें बता रहे हैं जब आपके भुरुन हम अंदर आपकी बच्चेदानी गर्भाशें में रखते हैं यह प्रस्सस ऐसे होता है जो कि आईवेफ का एक पश्रा का स्टाप रहे ही अीजो हुता है यह घृतको बदा करने के पहले का स्टेप बिकास यह वू दिन होता हैं julis स्टें बहुत इंच्छन से लंग उटाई हूटि आपकी यह ए काम आते हैं तो हम day two day three पे भी ट्रांसफर करते हैं यह एक पतला सा बिल्कुल बिना general anesthesia के करते हैं तो patient सुबह खाबी के आता है वो अपने सारी दवाईयां भी समय पे लेके आता है और दो घंटे पहले एम्डू ट्रांसफर होने के दो घंटे पहले तक वो urine पास करने नहीं जा सकता है पिशाप करने उसका bladder full होना चाहिए एम्डू ट्रांसफर के लिए उससे हमें सहायता मिलती है patient भी उससे देख पाता है और जो बच्चेदानी की position होती वो align होके straight हो जाती है जिससे की बच्चेदानी के अंदर जो हम भून रखते हैं वो properly अच्छे से रख पाते हैं अब ये सारे process करने के बाद हम embryologist को बताते हैं कि हम ready हैं ready फिर जो embryologist होते हैं जो बहुत important part निभाते हैं वो ये भून बनाते हैं जो embryologist होते हैं ये हमें embryos और media लाके देते हैं media को हम पहले देते हैं वो एक तरह से embryo की रख्चक का काम करते हैं and इसके बाद ये outer outer catheter होता है इसके थूई हम embryos रखते हैं ये outer catheter आपके embryos को protect करता है because ये जो होता है बिल्कुल पतला होता है इससे हम पहले अंदर जाते हैं ये uterus की जो और से उसको ये उसको cross करता है जो कितने हमें अंदर जाना कितने centimeter अंदर जाना है ये सारी measurement हैं OPD में जब हम patient के scan करते हैं उस वक ले लिया जाता है इसके थूई हम अंदर जाते हैं को फिर से बोलते हैं कि ये cross हो गया है अब अपने बहुन वोला के हमें दे सकते हैं और हम उस बहुत लंबी इस प्रक्रिया को नहीं कीच सकते हैं कि ये विक्स आंपरे आगे हैं हमने रख दिया वह देखने के बाद कि ये विल्कुल सही है अमरों प्रक्रियों नहीं होता करते हैं अब इसके द्वारा भी हम पेशन को दिखाते हैं यहां पे जो भुरुन रखते हैं वो फ्लैश साइन होता है उसके द्वारा हमें दिखता है कि यह बुरुन हमने सही से रख दिया यह हम फ्रीज करके पेशन को दिखाते हैं उसकी बच्चेदानी के अंदर भुरुन शाइन करते रहते हैं इसको फ्लैश साइन बोलते हैं अब यह से क्लियर हो गया कि सारे भुरुन अंदर रख दिये गया है